हेलो जी असलाम लेकम कैसे हैं आप सब मीडिया सब ठीक होंगे वेलकम टू दा निव व्लाग तो मैं जारी हूं वजार और रास्ते में मुझे ये निजर आई है रेडी इस पे टांगरियां और मखाने और बुने हुए चने और इस तरह की काफी निमको काफी ज्यादा चीज तो मैंने सोचा कि इनको भी जो है ना दिखा लेती हूं बच्पन में हमने बड़ी टॉंगरियां खाई थी तो यहां पर जो है मैं जा रही हूं बाजार और यह देखें जी यह नहर है यह पता कौन सी नहर है यह वाली नहर है जिस पे गाना बना था किसानु नहर वाले गर्मी जो है ना वो भी थोड़ी कम है गर्मी कम है तो मैंने सोचा कि आज जो है ना चले बजार का चक्कर लगा आते हैं और यहां पर क्या नई चीज़ी आई हैं वो देख लेते हैं और मुझे यह फ्राक बहुत अच्छी लाग रही थी मेरी कजन है चोटी तो मैंने सोचा कि उसके लिए ले ले लेती हूं लेकिन भाई इतनी ज्यादा महिंगी थी डिसकाउंट के बावजूद भी महिंगी थी मतलब ओवरी रेटिर जो है ना कुछ कपड़ों की प्राइस लगी होती है यह जो ब्रैंड है हास करकी यह तो और यह प्रिंट में वो लोकल वाले होते हैं जो लोकल प्रिंट लेके उन पे स्टीच कर लेते हूं और मैं सोच रही हूं कि मेरा अपना बिजनस शुरू कर लूँ इसना से मतलब स्टीच करके ना तो अपनी एक ब्रैंड launch कार लेते हो लेकिन फिर मैं सोच थी हूँ के मैंने ब्रैंड से कपड़ा हरीतना है मतलब यह जो शौप्स हैं तो फिर उसका इतना benefits नहीं होगा ना तो होल सेल पे अगर कपड़ा मिले या बलक मैं कपड़ा मिले तो उस पर बंदा काम करें ना तो वो सही होता है तो मेरा यह जो है ना अपने बिजनेस की तरफ स्विच ओना शुरू हो गया था वैसे भी मैं तीन चार दिन से यही सोच रही हूं कि मुझे ना इस तरह की प्लेन जो बेसी कलर में शलवार्ज है ना यह स्टिच करके तो मैं अपना बिजनेस शुरू करती हूं मैं खुद से बनाती हूं यह देखें यह फ्राक्स भी ममी भी कह रही थी कि इस तरह की तो तुम फुद स्टिच कर लेती हो और देखो इनकी इतनी ज्यादा मतलब के प्राइस लगी हूई है तो मैं भी सोच रही थी कर रहा है और इस पर है किया सिरफ यह गोटे के साथ बना हूँ है वैसे खदर जो है ना ठीक है इसका इंब्रोइडी वाली है तो यह बिल्कुल प्लेन सी स्टिच हुई है और जो कैपरी होती है मतलब ट्राउजर होता है फ्रांट प्लेन बैक लास्टिक यह जैसे नीचे से बिल्कुल सिंपल पहुंचा यह उपर से जो इस तरह से इलास्टिक होता तो यह तब के गाड़ी भी होनी चाहिए आने जाने के लिए और ये सब कुछ न तो यहां पर मैं वही हिसाब देख रही थी कि कपड़े कैसे मिल रहे हैं अगर यहां से कपड़े लेकर स्टीच करके वह सेल आउट करूं अपने ब्रैंड पे तो वह कैसा है बस मैं घूम तो बाजार बार में रही थी और मेरा दिमाग जो यहां वह इस चीज की तरफ गूम रहा था हैर लेकिन अभी शुरू नहीं का रही वह शुरू किया तो आपको पिर बताओंगी लाज़नी लेकिन मेरा यहां के जैन इस चीज की तरफ आ रहा था उसके बाद मैं घार रही और आकर मैं जी सालन क्योंकि कुछ और भी शापिंग की तो इसलिए लेट होगी हूँ मैंने यहां पर बिलकुल बारीक बारीक जो है ना अलू कट कर लिये थे और मतलब ग्रेवी वाले अलू बनाओंगी और उसाथ जो है ना दो अंडे पड़े हूए है तो वो बॉाइल करके ना इसके अंदर डाल लूँगी क्योंकि अम्मी के घर में अक्सर इस तरहां से ना मतलब बनता है बॉाइल इंडे वाला ना तो आज मेरा भी दिल की है तो मैंने सुचा कि आज यही बना लेती हूँ लेट भी होगी है और एक तो यह बन भी जल्दी जाएंगे तो इसलिए जहाना बाजार में काफी ज्यादा मैं ठक चुकी हूँ और मैंने आपको बताया कि मैं जो है बना भी मतलब कनफॉर्म नहीं है कि यह बिजनस शुरू करूंगी मतलब वहां बजार में ही मेरा माइंड बनाया और बस जी मैं उस पे मतलब वहीं से सोचना शुरू होगी हूँ लेकिन यहां कि मेरे पास मतलब थोड़ी मतलब ऐसी मतलब फैसिलिटीज हो ना कि मैं रोज़ा ना अगर ऑनलाइन करूंगी तो जहरे मुझे कोरियर आफिस के भी चकर लगाने पड़ेंगे पोस्ट करने के लिए तो मेरे पास ऐसी कोई फैसिलिटी नी कि कोई मतलब मेरे पार्सल्स मेरे से लेके जाए तो वो भी मुझे हुद करना है स्टीच भी मुझे हुद करने है बैबी कपड़ा मुझे हुद करना है स्टीच भी हुद करूँगी और उसके बाद जो है फिर उसको सेल करूँगी फिर उसको पोस्ट करके आउंगी तो इसलिए मेरे लिए ना थोड़ा सा मतलब करूंगी तो मतलब कैसे कैसे बिजनस स्टार्ट करते हैं तो फिर अगर अगर आधे मदद की तो अगर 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 आने चाहा काबल हूई तो फिर मैं कर लूँँगी और यहां पर यह देखें नीचे गीरी नहीं रहा था अंड़ा प्लेट के साथ ही चिमण गया तो मेरा साल और अली हम्जा जो शुगुफता इजाज के मतलब बेटी और उनके बेटा हैं उन्होंने भी शुरू किया तो उनका भी माशालला से काफी चाल गया तो मेरा भी जैन उसी तरफ है यह नहीं कि मैं उनके साथ हुद को मैच कर रही हूँ वो काफी ज्यादा बढ़े हैं और मैं इसका बलुई तो कर लूँगी है यह मैंने अपनी जो फूपो का ड्रेस स्टीच किया था मेरी बैनों ने देखा था तो उन्होंने मुझे इतना कमेंट किये कि हमें इस ड्रेस की स्टीचिंग बताएं तो इस तरह से मैं इसको प्लेन गोल गले के साथ स्टीच किया नीचे इसका औरगेंजा का पैच दिया गया था तो मैंने नीचे से औरगेंजा कट करके इस तरह से कटवरक बना लिया और वोर्टेज का लिया और चॉक्स पे इस तरह से पलटा लगा लिया और यह चिकन कारी पर बना हुआ तो इतना अच्छा और इसका ब्रेंड जो है ना मैंन तब बन जाता है ना तो मैं इसको खोल के आपको दिखाती हूँ पहले वाला पाइप जो हराब हो गया तो और दूसरा जो बड़ा पाइप है ना वो हवेली वाली साइड पर है तो वहां से रोजा ना लेके आना और उतारना लगाना वो मेरे लिए मतलब मुश्कल है बहुत ज्यादा क्यूंकि जो है ना पाइप को ज्यादा मतलब बजबूती से फिर लगाना भी होता है और यह देखेंगे मैं अच्छी क्वालिटी का अपनी तरफ से तो लेके आई हूं शॉप की पत्से काया कि जो सबसे अच्छा है ना वो वाला चेक करवाएं तो उन्होंने यह वाला बताया है तो अब फिर यह वाला ले आया है और यह 100 फूट जितना मतलब मारा सेन है ना यहां से चड़ा के ना तो यह उत्रे ना क्योंकि मेरे से बड़ा ही जल्दी जब मैं वाश का रही होती हूं फरेश तो पीछे से वट पढ़ जाता है उसको तो जो है ना जैसे ही उसको आता है तो फिर नीचे मतलब उदर जाता है तो फिर मुझे दोड़ दोड़ के जो है यह स्टीच कर लेती हैं जल्दी से क्योंकि इतने ज्यादा मेरे पस कबड़े जमा होई जा रहे हैं तो मुझे टाइम नी मिल रहा है और इसके साथ नलकी मिल गई मैच हो रही है ओखो यह सही तो मैच ही नहीं है मतलब जैसे स्टीच करूंगी तो ओपर से वाज़ा नज़र अब भी मैं जो है ना अपने मेरे कजन्स आएंगे ट्विशन के लिए तो उनको मैं बहेज के जो है मंगवा लूँगी अगर ना मिली तो पहले चेक कर लो ना सारे डिबे मिली जाए तो अच्छा है वरना अगर ना मिली तो जो है ना फिर मुझे मंगवानी पड़ेगी औ और फिर मुझे शाम तक वेट करना पड़ेगा क्योंकि वो सेकंड टायम आते हैं और मुझे नहीं मिली चले कोई बात नहीं मैं हुद मंगवा लोंगी तो बस इस व्लाग को मैं यहां पर ही करती हूँ है अगर आपको वीडियो अच्छी लेगे तो वीडियो को लाइक जर पूर करें और चैनल को भी सब्सक्राइब कर दे मिलेंगे नेक्स्ट वाग में अल्लहा आपिस जी बैबाए